नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास टेन स्पर्श का पाठ पतझर में टूटी पत्तियाँ, जिसके दो भाग हैं, गिन्नी का सोना और झेन की देन, इनके लेखक रविंद्र केलेकर जी हैं। इसका मैं एमसीक्यू पढ़ाने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं class nine, class ten, Kritika, Kshitij, Sparsh, Sanchayan, इसका सारा वीडियो बना चुकी हूँ। Full explanation, summary, question answer और सारे चैप्टर के एमसीक्यू भी मैं बना चुकी हूँ। तो इन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी हम लोग पतझर में टूटी पत्तियाँ का एमसीक्यू पढ़ेंगे। इसमें कुछ पैराग्राफ दिया गया है। जापान में मैंने अपने एक मित्र से पूछा, यहाँ के लोगों को कौन सी बीमारियाँ अधिक होती है? मानसिक, उन्होंने जवाब दिया, यहाँ के अस्सी फीसदी लोग मनोरुग्ण हैं। इसकी क्या वजह है? कहने लगे, हमारे जीवन की रफ्तार बढ़ गई है, यहाँ कोई चलता नहीं बल्कि दौड़ता है, कोई बोलता नहीं बकता है। हम जब अकेले पड़ते हैं तब अपने आप से लगातार बड़बड़ाते रहते हैं। अमेरिका से हम प्रतिस्पर्धा करने लगे। एक महीने में पूरा होने वाला काम एक दिन में ही पूरे पूरी करने की कोशिश करने लगे। वैसे भी दिमाग की रफ्तार हमेशा तेज ही रहती है, उसे स्पीड का इंजन लगाने पर वह हजार गुना अधिक रफ्तार से दौड़ने लगता है। फिर एक क्षण ऐसा आता है जब दिमाग का तनाव बढ़ जाता है और पूरा इंजन टूट जाता है। यही कारण है जिससे मानसिक रोग यहाँ बढ़ गए हैं। तो इसमें प्रश्न है पहला कि जापान के लोगों को कौन सी बीमारी अधिक होती है? क हृदयाघात, ख मनोरोग, ग कैंसर, घ टीबी। तो जापान के लोगों को कौन सी बीमारी अधिक होती है? इसका उत्तर है ख मनोरोग। दूसरा प्रश्न है, जापान में मनोरोगियों की संख्या बढ़ने का क्या कारण है? क आर्थिक तंगी, ख परस्पर झगड़े, ग जीवन की रफ्तार का बढ़ना, घ नाम की चाह। तो जापान में मनोरोगियों की संख्या बढ़ने का क्या कारण है? इसका उत्तर है ग जीवन की रफ्तार का बढ़ना। तीसरा प्रश्न है, जापानी किस देश से विकास में आगे निकलना चाह रहे हैं? क अमेरिका से, ख चीन से, ग जापान से, घ इंग्लैंड से। तो जापानी किस देश से विकास में आगे निकलना चाह रहे हैं? इसका उत्तर है क अमेरिका से। चौथा प्रश्न है, दिमाग का इंजन कब टूट जाता है? क जब कुछ कार्य करना चाहते हैं, ख जब इंजन को स्टार्ट किया जाता है, ग जब पढ़ने लिखने का बोझ होता है, घ जब दिमाग का तनाव बढ़ जाता है। तो दिमाग का इंजन कब टूट जाता है? इसका उत्तर है घ जब दिमाग का तनाव बढ़ जाता है। पांचवा प्रश्न है, मानसिक रोगी क्या करता है? क अकेले में बड़बड़ाता है, ख जीवन से वंचित हो जाता है, घ वह कुछ भी नहीं करता, घ खाली गप्पे हाँकता है। तो मानसिक रोग क्या करता है? इसका मानसिक रोगी क्या करता है? इसका उत्तर है क अकेले में बड़बड़ाता है।
तो ये थे पांच प्रश्न, पांच के उत्तर यहाँ भी दिए गए हैं बच्चों, आप देखना चाहे तो देख सकते हैं। और इधर आगे भी एमसीक्यू है। पहला है, गिन्नी का सोना किसे कहा जाता है? क जो बिल्कुल शुद्ध हो, ख जिसमें तांबा मिला हो, ग जिससे सोने के सिक्के बनते हैं, घ जिसमें तांबा नहीं मिला होता है। तो गिन्नी का सोना किसे कहा जाता है? इसका उत्तर है ख, जिसमें तांबा मिला होता है। दूसरा प्रश्न है, शुद्ध आदर्शों की तुलना किससे की गई है? क गिन्नी के सोने से, ख शुद्ध सोने से, ग गांधी जी से, घ जिस सोने के आभूषण बनते हैं। तो शुद्ध आदर्शों की तुलना किससे की गई है? उत्तर है ख शुद्ध सोने से। तीसरा प्रश्न है, शुद्ध आदर्शों में लोग क्या मिला देते हैं? क व्यवहारिकता, ख यथार्थवादिता, ग अपने विचार, घ अपने स्वार्थ। तो शुद्ध आदर्शों में लोग क्या मिला देते हैं? इसका उत्तर है क व्यवहारिकता। चौथा प्रश्न है, आदर्शों में व्यवहारिकता मिलाने वाले लोगों को क्या कहा जाता है? क समझदार, ख आदर्शवादी, ग यथार्थवादी, घ प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट। तो आदर्शों में व्यवहारिकता मिलाने वाले लोगों को क्या कहा जाता है? इसका उत्तर है घ प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट कहा जाता है। पांचवा प्रश्न है, कुछ लोग गांधी जी को क्या कहते थे? क व्यवहारवादी, ख आदर्शवादी, ग प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट, घ यथार्थवादी। तो कुछ लोग गांधी जी को क्या कहते थे? इसका उत्तर है ग प्रैक्टिकल आइडियलिस्ट कहते थे। छठा प्रश्न है, चंद लोगों के अनुसार गांधी जी के आदर्श कैसे थे? क विलक्षण, ख व्यवहारिक, ग जनता से जुड़े, घ समाज समाजोपयोगी। तो चंद लोगों के अनुसार गांधी जी के आदर्श कैसे थे? उत्तर है क विलक्षण थे। सातवां प्रश्न है, गांधी जी ने अपने आदर्शों को किस स्तर पर नहीं उतरने देते थे? क मनोवैज्ञानिक स्तर पर, ख व्यवहारिकता के स्तर पर, ग अपने आदर्शों के स्तर पर, घ समाज के स्तर पर। तो गांधी जी अपने आदर्शों को किस स्तर पर नहीं उतरने देते थे? उत्तर है ख व्यवहारिकता के स्तर पर। आठवां प्रश्न है, हमेशा कैसे लोग सजग रहते हैं? क आदर्शवादी, ख मिलनसार लोग, ग यथार्थवादी लोग, घ व्यवहारवादी लोग। तो हमेशा कैसे लोग सजग रहते हैं? उत्तर है घ व्यवहारवादी लोग। नाइन नंबर प्रश्न है, महत्व की क्या बात है? क अपना नुकसान न होने दे, ख सदा लाभ हानि का हिसाब रखना, ग तारता हुआ तरे, घ जीवन में असंतुष्ट न हो। तो महत्व की क्या बात है? उत्तर है ग तारता हुआ तरे। दस नंबर प्रश्न है, खुद ऊपर चढ़ना और दूसरों को भी ऊपर ले चलना, ये काम कौन करता है? क बहादुर लोग, ख व्यवहारवादी लोग, ग परिश्रमी लोग, घ आदर्शवादी लोग। तो खुद ऊपर चढ़ना और दूसरों को भी ऊपर ले चलना, ये काम कौन करता है? आदर्शवादी लोग करते हैं। घ उत्तर सही होगा।
और ग्यारह नंबर प्रश्न है, कैसे लोगों ने समाज को गिराया है? क आदर्शवादी लोगों ने, ख व्यवहारवादी लोगों ने, ग यथार्थवादी लोगों ने, घ सामाजिक लोगों ने। तो कैसे लोगों ने समाज को गिराया है? इसका उत्तर है ख व्यवहारवादी लोगों ने। बारह नंबर प्रश्न है, जापान में कितने प्रतिशत लोग मनोरोगी हैं? क बीस प्रतिशत, ख चालीस प्रतिशत, ग साठ प्रतिशत, घ अस्सी प्रतिशत। तो जापान में कितने प्रतिशत लोग मनोरोगी हैं? उत्तर है घ अस्सी प्रतिशत लोग। तेरह नंबर प्रश्न है, जापानी मित्र शाम को लेखक को कहाँ ले गए? क एक रेस्तरां में, ख एक फिल्म दिखाने, ग टी सेरेमनी में, घ कॉफी हाउस में। तो जापानी मित्र शाम को लेखक को कहाँ ले गए? उत्तर है ग टी सेरेमनी में। चौदह नंबर प्रश्न है, पर्णकुटी के बाहर क्या रखा हुआ था? क तांबे का बर्तन, ख मिट्टी का बर्तन, ग पीतल का बर्तन, घ चांदी का बर्तन। तो पर्णकुटी के बाहर क्या रखा हुआ था? उत्तर है ख मिट्टी का बर्तन। पंद्रह नंबर प्रश्न है, पर्णकुटी के अंदर कौन बैठा था? क चाइनीज, ख जापान, ग चीन, घ नाचीन। तो पर्णकुटी के अंदर कौन बैठा था? उत्तर है क चा चीन बैठा था। और सोलह नंबर प्रश्न है, दो झो का जापानी में क्या अर्थ है? इसका उत्तर है ग आइए तशरीफ लाइए। सत्रह नंबर प्रश्न है, चाय बनाने की सभी क्रिया किस ढंग से हुई? इसका उत्तर है घ गरिमापूर्ण ढंग से हुई। अठारह नंबर प्रश्न है, टी सेरेमनी में एक साथ कितने लोगों को प्रवेश दिया जाता है? उत्तर है तीन लोगों को। उन्नीस नंबर प्रश्न है, लेखक के अनुसार कौन सा काल सत्य है? भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल और इनमें से कोई नहीं। तो लेखक के अनुसार कौन सा काल सत्य है? इसका उत्तर है ख वर्तमान काल। और बीस नंबर प्रश्न है, वर्तमान काल कितना विस्तृत था? क भूतकाल जितना, ख भविष्य काल जितना और ग वर्तमान काल जितना, घ अनंत काल जितना। तो वर्तमान काल कितना विस्तृत था? इसका उत्तर है घ अनंत काल जितना। तो बच्चों ये बीस नंबर तक एमसीक्यू थे और बीस नंबर तक देखिए यहाँ आंसर भी दिया गया है। आप चाहे तो आंसर देख सकते हैं, वैसे मैं टिक लगा दी हूँ, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। और इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।